मीन राशि के जातकों के लिए साल 2024 कैसा रहने वाला है, उनके पारिवारिक जीवन कैसी होगी, आर्थिक स्थिति कैसी होगी, साथ ही साथ हम यहाँ पर जानेंगे कि उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। ये तमाम चीज़ें जो मीन राशि के जातक हैं वो भी यहाँ पर जानना चाह रहे होंगे। आचार्य जी, कैसा रहेगा मीन राशि के जातकों के लिए नया साल?
जैसे कि मीन राशि काल पुरुष की अंतिम राशि है और मीन माने होती है मछली। जीवो मीन धनुस्वामी, तो धनु का और मीन का जो स्वामी है वो बृहस्पति है। तो बृहस्पति इस राशि का स्वामी है। आइए अब कुछ आपको पहले बेसिक जानकारी वर्ष के विषय में देते हैं, फिर आपको जो है इस राशि पे के विषय में जो है जान बताएंगे। बेसिक जानकारी आपको ये बता दें कि इस साल जो है 2081 कालयुक्त नामक संवत्सर है और कहीं कहाँ पूजा पाठ में प्रयोग में रहेगा पिंगल नामक संवत्सर। तो ये संवत्सर है, राजा मंगल हैं, मंत्री शनि हैं। टोटल इस साल चार ग्रहण पड़ेंगे, जिसमें से दो सूर्य, दो चंद्र ग्रहण, लेकिन चारों ग्रहण का प्रभाव कोई भी अपने भारत देश में नहीं है, किसी भी प्रकार की अरिष्टता नहीं है। तो ये मैंने आपको बेसिक जानकारी दी। अब सीधे आपके राशि से जुड़ता हूँ। तो उससे पहले ये बता दूँ कि जो परमानेंट आपकी जन्म कुंडली होती है उसका प्रभाव आपके जीवन में बहुत अत्यधिक पड़ता है। ये गोचर है, इसका प्रभाव है, लेकिन इसका बहुत कम प्रभाव पड़ता है। तो आपको मैंने बताया कि आपकी जैसी मीन राशि है, आपके स्वामी बनते हैं बृहस्पति। ये मकर में नीच के होते हैं और कर्क में उच्च के होते हैं। दो राशियों के स्वामी हैं, धनु के और मीन के। तो मीन राशि जिनकी है उनके लगन में ही राहु बैठा हुआ है। मीन राशि में लगन में ही राहु बैठा हुआ, पूरे वर्ष मीन राशि में ही राहु रहेगा। आपके कुंभ राशि में शनि बैठे हुए हैं, मेष राशि में बृहस्पति है और कन्या राशि में आपके केतु बैठे हुए हैं, सीधे आपके सप्तम हाउस में। तो इस मीन राशि वालों के जो साढ़े साती है ये प्रवेश करता हुआ है, पूरे वर्ष आपके ऊपर साढ़े साती है। तो ये प्रवेश पिछले साल से कर चुका है, अभी से नहीं, मतलब ये 2023 में प्रवेश किया था 17 जनवरी 2023 को, अभी इस साल भी पूरे साल रहेगा। तो ये अभी आपके जो है सिर के भाग में है, अभी सिर से आपका जो है मध्य भाग में आएगा, फिर पैरों में आता है जिसको उतरता हुआ कहते हैं। तो साढ़े साती का प्रकोप रहेगा, उसके लिए ध्यान रखना है। मीन राशि वाले सबसे ज़्यादा स्वास्थ्य पे ध्यान रखेंगे, क्योंकि राहु आपके लगन पे ही बैठा है। स्वास्थ्य और मैरिड लाइफ, दाम्पत्य जीवन, क्योंकि सप्तम दृष्टि सीधे उसकी जो है आपके सप्तम हाउस में जा रही है। तो केतु और राहु जब आमने सामने हो जाते हैं, यानी लगन में राहु है और सप्तम में केतु, तो मैरिड लाइफ को डिस्टर्ब करेगा, इस पे विशेष ध्यान रखना है। उसके अलावा जो शनि की दृष्टि है आपके धन स्थान पे है, शनि आपका व्यय स्थान पे है, तो जो एकत्रित धन है वो व्यर्थ का खर्च ना हो। और बहुत ज़्यादा जो लोग कुछ भाग्यवश चीज़ों को आजमाते हैं वो बिल्कुल ना आजमाएंगे, बहुत सोच समझ के पैसा अपना लगाएंगे। ये मैं हैंड दे रहा हूँ शेयर मार्केट वालों को। इसके अलावा जो है आपकी शिक्षा के लिए बात करें वो अच्छा है, शिक्षा क्षेत्र आपका जो है ठीक रहेगा, मई के बाद और अच्छा जाएगा। अब उसमें आपके बात करें कि आपका जॉब संबंधित कैसा रहेगा, तो जॉब संबंधित अभी ठीक है, मई के बाद और अति उत्तम आपका रहेगा, क्योंकि वृष में जब जो है तो आपका बृहस्पति आ जाएगा तो ये चीज़ें आपके लिए और अच्छी जाएंगी। अब बात करें आपके जो है व्यापारिक वर्ग के लिए, तो व्यापारिक वर्ग के लिए अच्छा नहीं है। वो बहुत ही सोच समझ करके, केतु क्या है, केतु जो है उन्मत्तता ज़्यादा दे देता है, बहुत उतावलापन दे देता है, क्योंकि केतु का जो आकार है वो ध्वजा है, जैसे ध्वजा नहीं लहराता रहता है, वो रुकता नहीं है, ठहरता नहीं है। उसी तरह व्यक्ति ये केतु सप्तम पे बैठा हुआ तो विचलन पैदा करेगा कि मैं कोई नया व्यापार कर लूँ, कोई नई जो है तो धंधा कर लूँ, ऐसा कर लूँ। लेकिन आप उसको करें तो लेकिन थोड़ा सोच समझ करके, जल्दी आप कोई निर्णय ऐसा फैसला ना लें। उसके अलावा जो विद्यार्थी वर्ग उनके लिए बता ही दिया मैंने कि अच्छा है। जो संतान कंसीट करने की स्थिति यदि किसी की है तो वो भी इस साल जो है प्रयास कर सकते हैं, अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध के लिए अच्छा है, वो यदि फैसला लें, निर्णय लें तो वो वैवाहिक जीवन में परिवर्तित हो सकते हैं। जिनकी मैरिड लाइफ चल रही है उनको ज़्यादा ध्यान देना है, जिनको शुरू करना है उनको थोड़ा ध्यान देना, लेकिन जिनकी चल रही है उनको ज़्यादा ध्यान देना है। अब बात वहीं पे यदि आपके करें, हम विदेशी जो व्यक्ति जो है आयात और निर्यात का करते हैं, तो राहु की दृष्टि है, केतु बैठा है, हो सकता है कि आयात और निर्यात आपका बहुत अच्छा हो जाए, लेकिन कहीं यदि भूल चूक हो गई तो जो कमाया हुआ धन है वो भी आपका फंस सकता है। तो उसमें भी आप बहुत सोच समझ के निर्णय लेंगे और अपने व्यवसाय को करेंगे। पार्टनरशिप से भी व्यवहारिकता बड़ी जो है कोमलता रखनी है, बड़ी मृदुल रखनी है, ताकि उसके साथ किसी भी प्रकार का आपका मतभेद ना हो, किसी भी प्रकार के आप दोनों पार्टनरों के विचारों में कोई जो है परिवर्तन ना हो, इसका विशेष आपको ध्यान देना। बाकी तो आपका जो है लगभग ठीक रहेगा। अब यदि मैं बात करूं कि आपकी शनि की जो साढ़े साती है, इसके लिए निश्चित रूप से कहूंगा कि आप अपनी मति को ठीक रखिएगा। सबसे ज़्यादा शनि ये ग्रह कराते क्या हैं, ग्रह जो है जो कराते हैं वो एक ही कार्य कराते हैं। क्या कराते हैं? हमारे विवेक को, हमारी बुद्धि को, हमारे ज्ञान को परिवर्तित करते हैं। जब हमारी बुद्धि ज्ञान को परिवर्तित करते हैं तब हम गलत निर्णय लेते हैं, गलत फैसले लेते हैं। जब गलत डिसीजन होता है तो हमारा सब कुछ जो है मामला बिगड़ जाता है। यहाँ पे क्या है कि शनि का भाग्य स्थान पे आपके जो है दृष्टि है और राहु की सप्तम में दृष्टि है, उधर आपके जो है शनि की तीसरी धन स्थान पे दृष्टि है। तो टोटल ऐसी जगह दृष्टि जहाँ आपको विवेक और दिमाग से फैसले लेने हैं, तो सोच समझ करके ठहर करके आराम से फैसले लेंगे तो निश्चित रूप से आपका बहुत अच्छा होगा। तुला दान के लिए जैसा कि मैं बता दूं कि शरीर के वजन के बराबर अन्न का दान करें, साथ में ये सात चीज़ें और करें: काला तिल, कोयला, कील, काजल, काला कपड़ा, सरसों का तेल, राई और उड़द। राई मैंने जो कही वो काली राई है। इन सभी चीज़ों को उस कपड़े में जो सवा दो मीटर का लें, बांध लें, अपने शरीर से सात बार उतारें और जो तेल मैंने कहा वो किसी पात्र में ले लें, अपने शरीर की पूरी परछाई को देखते हुए और रख करके फिर हाथों के नाखून, पैरों के नाखून देखें।
और इसको जो है आप शनि मंदिर में दे दें। और जो तुलादान मैंने बताया है, तुलादान आप सीधे गौशाला में दें और वो किसी अच्छी जगह गौशाला में दें जहाँ की वह आपका अन्न जो है प्रयोग में आए, ताकि जो आपका शरीर के वजन के बराबर अन्नदान गया है उसकी अरिष्टता आपके जीवन में जो आ रही है ख़त्म हो और आपको शुभता प्राप्त हो। जो मैंने तेल में परछाई देखने के लिए बताई है वो बताई इसलिए कि एक तरह से आप तैलाभिषेक कर लेते हैं, तो ये मैंने बताया। और आपको सीधे जो जुड़ना है वो भगवान शिव और भगवान जो है विष्णु की आराधना से विशेष जुड़ना है। खास करके भगवान विष्णु की आराधना, प्रभु राम की आराधना और भगवती की आराधना आदि आप जुड़ सकते हो, लेकिन मेन रहेगा भगवान विष्णु की आराधना।
प्रतिशत के हिसाब से बात करें आचार्य जी
प्रतिशत के हिसाब से यदि आप बात करें तो इस राशि को जो प्रतिशत मिल रहा है वो 55% शुभता लिए है और 45% अशुभता लिए हुए है। तो आप यदि अशुभता को भी शुभता में परिवर्तित करना है या उन अरिष्टों से बचना है तो अनन्य भाव से भगवान विष्णु के जो है शरणागत हों। और यदि कोई विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करे, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करे, ओम विष्णवे नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम श्री रामचंद्राय नमः आदि चीज़ों का करे तो निश्चित रूप से उसके जीवन में शुभता ही शुभता आएगी। हाँ, साढ़े साती है, सुंदरकांड का करें तो और अति उत्तम होगा। ये मैंने बताया आपके मीन राशि का, और इस तरह से जो है शुभता में रहेगा।
बिल्कुल, तो मीन राशि के जातकों के लिए भी आने वाला साल जो है वो मिला जुला यहाँ पर रहेगा और आचार्य जी ने आपके लिए जो उपाय बताए हैं उसे अपनाइए, निश्चित तौर पर आपको इसका लाभ प्राप्त होगा। आचार्य जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए और आपने तमाम जो लोगों के लिए बताया कि नया साल कैसा रहेगा, बहुत बहुत धन्यवाद।
बस यही कामना है कि आपको 2024 अतिशय मंगलमयी फलीभूत हो, आप सभी निरोग रहें, स्वस्थ रहें, धन धान्य से परिपूर्ण हैं और परमपिता परमात्मा की असीम कृपा बनी रहे। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार।